tally में कैसे पता करें कि इस एंट्री को क्रिएट किसने किया है और इसको अल्टर किसने किया है, क्योंकि बहुत बारी हमें इस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है, हमें देखना होता है कि इस एंट्री को क्रिएट किस यूजर ने किया है और अल्टर किस यूजर ने किया है। तो अधिकतर इसकी ज़रूरत कंपनीज में पड़ती है जहां पे एक ही टैली एक ही डाटा में मल्टीपल लोग काम करते हैं। अब कोई किसी की एंट्रीज को अल्टर कर देता है या बैकडेट में एंट्रीज कर देता है, तो वहाँ पे ज़रूरत पड़ती है ये जानने की कि इस एंट्री को क्रिएट किसने किया है और अल्टर किसने किया है, क्योंकि अगर बैलेंस शीट फाइनल हो चुकी है और उसमें बैकडेट में कुछ एंट्रीज हो जाएंगी तो उस केस में बैलेंस शीट का जो बैलेंस है, बैलेंस शीट हमारी ख़राब हो जाएगी, या हमारी जीएसटी की रिटर्न जा चुकी है और उसके बाद उसमें बैकडेट में कुछ काम हो गया है तो वो जो डाटा है, डाटा हमारा मिसमैच हो जाएगा। तो हम कैसे पता करें कि इस डाटा को किसने छेड़ा है या बैकडेट में किसने एंट्री की है या उस एंट्री को किसने ऑल्टर किया है। तो यहाँ पे मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि आपको कैसे पता करना है कि इस एंट्री को क्रिएट किसने किया है या फिर इसको अल्टर किसने किया है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है वीरेंद्र कुकरेती और स्वागत है आपका मेरे चैनल Tallytechnical पर। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, जो हमारा कंपनी का डाटा है उसमें हम password एनेबल करने वाले हैं, मतलब एडमिनिस्ट्रेटर का password सेट करने वाले हैं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, कंपनी पे जाएंगे और कंपनी में अल्टर पे जाएंगे और यहाँ पे ये हमारी कंपनी की डिटेल्स होगी। तो यहाँ पे अगर आपको ऑप्शन विजिबल नहीं हो रहा है सिक्योरिटी कंट्रोल का, तो आपने यहाँ पे F12 करना है। तो F12 करने के बाद में यहाँ पे आपने इस ऑप्शन को एनेबल कर देना है, यूज यूजर एक्सेस कंट्रोल को यस कर देना है, उसके बाद सेव कर देना है। तो जैसे आप इसको यस करेंगे तो यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन आ जाएगा सिक्योरिटी का, control user access to company data, तो इसको आपने यस कर देना है। अब यहाँ पे हमें एडमिनिस्ट्रेटर का password सेट करना है, तो एडमिनिस्ट्रेटर का password हम सेट कर देते हैं एडमिन, एंड password भी हम इसका एडमिन ही रख देते हैं। फिर कंफर्म password है एडमिन रख देते हैं। तो यहाँ पे आपसे पूछ रहा है forget the password will render your data inaccessible. तो इसका मतलब है जो ये password आप सेट कर रहे हैं ये आप नोट करके रख लीजिएगा कहीं पे, अगर आप ये password भूल गए तो आप अपने डाटा को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। तो ये हम एंटर कर देते हैं, वार्निंग मैसेज है। तो उसके बाद आपने यहाँ पे एनेबल टैली ऑडिट फीचर को यस कर देना है। अगर आप इसको यस नहीं करेंगे तो आप नहीं जान पाएंगे कि ये एंट्री किसने की है। तो ये हम इसको एंटर कर देते हैं और इसको सेव कर देते हैं। तो कंपनी में हमारा password एनेबल हो चुका है, हमने password सेट कर दिया है। वो कौन सा किया है, एडमिनिस्ट्रेटर का। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें इसमें यूजर्स बनाने हैं। जिस जिसने भी इस टैली डाटा को एक्सेस करना है उनके लिए हम यूजर बना देंगे। वो जो यूजर हैं वो अपने आईडी password से ही काम करेंगे, जिससे कि हम देख पाएंगे कि ये एंट्रीज किसने की है, कौन से यूजर ने की हैं।
तो उसके लिए हमें क्या करना है, हमें जाना है कंपनी में। कंपनी में जाने के बाद यहाँ पे हमें जाना है, सबसे पहले रूल सेट कर देना है। तो यूजर रूल पे हमें जाना है और यहाँ पे सबसे नीचे आपने जाना है और यहाँ पे हम एक यूजर के नाम से एक रूल बना देते हैं। जैसे हमने यहाँ पे नेम डाल दिया तो एक एरो से नीचे आ जाएंगे और उसको सेव कर देंगे। फिर दोबारा से हमें जाना है कंपनी में और यहाँ पे जाना है यूजर रूल में। यूजर रूल में जाने के बाद जो अभी हमने यूजर बनाया था, यहाँ पे लेबल बनाया था, उस पर हम एंटर करेंगे। तो इसको एक बार ही सेव क्यों किया है, क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अभी हमारे पास यूजर आ रहा है। तो अगर फर्स्ट टाइम आप एंटर कर देंगे तो यहाँ पे आपको यूजर शो नहीं करेगा। तो एक बार आपने इसको सेव कर देना है, उसके बाद ही आपको यहाँ पे सिक्योरिटी लिस्ट में जो आपने लेबल बनाया है वो शो करेगा। तो ये हमने यूजर चूज कर दिया है और उसके बाद हम यहाँ पे कुछ नहीं करेंगे। ये मैं आपको किसी दूसरी वीडियो में बताऊंगा कि यहाँ पे सिक्योरिटी कैसे सेट करनी है। यहाँ पे उसके अलावा यूजर्स के लिए सिक्योरिटी कैसे सेट करनी है वो मैं आपको आने वाली वीडियोस में बताऊंगा। तो यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ हमने एक लेवल बना दिया है जिसमें कि सारे राइट्स हैं। तो उसके बाद हम यहाँ पे दोबारा से कंपनी में चलते हैं और अब हमें जाना है यूजर एंड password पे। इस पे हम गए तो यहाँ पे सबसे पहले हमें यूजर रूल यहाँ पे चूज़ करना है। तो यूजर रूल हमने यूजर चूज़ कर लिया। अब यहाँ पे हमें बनाना है दो यूजर, जैसे कि मैं बना देता हूँ ए, password भी ए रख देते हैं, दूसरा बना देता हूँ बी, क्योंकि दोनों से एंट्री करके मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए जो ए और बी है इसमें जो सिक्योरिटी एप्लीकेबल होगी वो आपके जो रूल है, आपका यूजर रूल है। तो यहाँ पे हमने कोई भी सिक्योरिटी नहीं लगा रखी है तो वो सारा काम कर सकता है। तो ये हमने एंड ऑफ लिस्ट कर दिया है और सेव कर दिया है। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, इस कंपनी को लॉग ऑफ कर देते हैं, सेट कर देते हैं। अब हम यूजर ए से इस कंपनी को ओपन करते हैं। तो स्मॉल ए और स्मॉल ए, ये यूजर ए से हमने इसको ओपन कर दिया। अब यहाँ पे एक एंट्री हम कर देते हैं। अब मान लीजिए एक कैश की एंट्री कर देता हूँ, पेमेंट की एंट्री। तो मान लीजिए इसको एक हज़ार रुपये की हम एंट्री कर देते हैं। ठीक है, तो अब हम क्या करते हैं, एक एंट्री हम बी यूजर से भी कर देते हैं। तो यहाँ पे हम कंपनी को लॉग ऑफ करते हैं और बी यूजर से ओपन करते हैं और एक दूसरी एंट्री कर देते हैं, रिसीट की एंट्री कर देते हैं। तो यहाँ पे ये हो गया और इसको हम इसको हम पाँच हज़ार रुपये की पेमेंट कर देते हैं। तो एंट्री हमने सेव कर दिया। अब देखिए हमें देखना है, तो ये आप किसी भी यूजर से देख सकते हैं, ऐसा नहीं कि आपको एडमिन से ही देखना पड़ेगा। तो जैसे कि हम डे बुक में जाएंगे, डे बुक में देखिए ये दो एंट्रीज आ रही है हमारी। यहाँ पे आपने एफ ट्वेल्व करना है और एफ ट्वेल्व करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आता है show entered by altered by, तो ये हो गया।
अब देखिए यहाँ पे जैसे हम, हमने इसको यस किया तो यहाँ पे एंटर्ड बाय आ गया है कि किसने इसको एंटर किया है, ठीक है। फर्स्ट वाली एंट्री है ए यूजर ने एंटर किया था तो ये यूजर का नाम आ गया। सेकंड वाली एंट्री है जो रिसीट थी वो पाँच हज़ार रुपये की थी, बी यूजर ने किया था वो यहाँ पे आ गया। अब मान लीजिए जो ये फर्स्ट एंट्री है, इस एंट्री को अभी कौन से यूजर से लॉगिन है, हमारा यूजर बी से लॉगिन है। तो मान लीजिए मैं यूजर बी से इस एंट्री को चेंज कर देता हूँ, तो यहाँ पे चेंज करने के लिए मैं इसको दो हज़ार रुपये इसका अमाउंट कर देता हूँ, उसको सेव कर देता हूँ। तो अब देखिए यहाँ पे किसका नेम आ रहा है, बी का नेम आ रहा है, ठीक है। लेकिन क्रिएट किसने किया था, क्रिएट ए ने किया था, लेकिन ऑल्टर यहाँ पे बी ने किया है। तो यहाँ पे जो नेम आता है, जिसने भी इस एंट्री को लास्ट में अल्टर किया है या क्रिएट किया है, उसी का नाम आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। अब इसके अलावा वैसे तो अगर आपको जानना है कि ये एंट्री किसने अल्टर की है, क्यों अल्टर की है, उसके लिए ऑडिट फीचर का यूज आपको करना पड़ेगा, वो मैं आपको किसी दूसरी वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आए थे कि सर टैली के डाटा में कैसे पता करें कि ये एंट्री कौन से यूजर ने किया है। तो इस तरह से आप यहाँ पे पता कर सकते हैं। सबसे पहले तो आपके डाटा में password सेट होने चाहिए। अब अगर आप अगर आपके पांच यूजर हैं, पांच यूजर एक ही password से एक्सेस कर रहे हैं, जैसे एडमिन का password है उसी से एक्सेस कर रहे हैं, या ए password से ही एक्सेस कर रहे हैं, बी password से ही एक्सेस कर रहे हैं, तो उस केस में आप पता नहीं कर पाएंगे क्योंकि सारे लोग एक ही password से एंट्री कर रहे होंगे। हर किसी को आपने उसका password असाइन कर देना है, यूजर आईडी password. और जो सेटिंग्स हैं, जो यूजर्स कंट्रोल्स हैं, उनको कैसे सेट करना है वो मैं आने वाली वीडियोस में बताऊंगा कि किस तरह से आपने यूजर्स के लिए सिक्योरिटी सेट करनी है कि वो एंट्रीज कर सकता है कि नहीं कर सकता है, ऑल्टर कर सकता है कि नहीं कर सकता है, या ऑडिट फीचर्स कैसे यूज़ करना है। अगर किसी ने एंट्री को डिलीट कर दिया तो कैसे पता करें कि इस एंट्री को किसने डिलीट किया था, कब डिलीट किया था, वो एंट्री कितने अमाउंट की थी, तो वो सब मैं आपको आने वाली वीडियोज़ में बताऊँगा। तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, साथ में मेरी वीडियोज़ भी देखते रहिए। जय हिंद, जय भारत।